Hello students, this is Raj Yadav and welcome to Chalak study YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग EMRS यानी कि एकलव्य स्कूल भर्ती परीक्षा की जो परीक्षाएं होने वाली है उसके लिए जो सामान्य हिंदी है उसका पोर्शन आज हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे, कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो कि MCQ फॉर्म में होंगे, ठीक है। MCQ यानी कि मल्टी चॉइस जो क्वेश्चन होते हैं, मल्टी चॉइस क्वेश्चन, तो उस तरह के प्रश्न हम लोग देखने वाले हैं, चार ऑप्शन वाले। तो ये जो सामान्य हिंदी है वो सभी के लिए कंपलसरी है, चाहे वो इंग्लिश मीडियम का है चाहे वो हिंदी मीडियम का है। तो सामान्य हिंदी यानी कि general hindi जो है उसके कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है, जिस तरह के पैटर्न से एग्जाम्स में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसी पैटर्न में हम लोग यहाँ पर प्रश्न देखेंगे। तो इन प्रश्न को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके एग्जाम में किस तरह के प्रश्न आ सकते हैं, ठीक है, और उसी हिसाब से अपनी तैयारी को आप कंटिन्यू कर सकते हैं। और ये इसका पहला पार्ट है और आगे भी इसके हम लोग आगे भी इस सब्जेक्ट के इसी तरह के क्वेश्चन लेकर आएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को subscribe जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको EMRS से रिलेटेड लेटेस्ट जो न्यूज़ है, लेटेस्ट जानकारी है, लेटेस्ट अपडेट है, वो आपको मिलती रहेगी। इसके अलावा EMRS की तैयारी के लिए अलग अलग सब्जेक्ट से रिलेटेड डेली यहाँ पर वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, तो आप उसको देख करके अपनी जो तैयारी है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपका सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर कि मौखिक स्वर किसे कहते हैं, ठीक है। तो मौखिक स्वर किसे कहते हैं, आपके ऑप्शन है यहाँ पर, ऑप्शन ए उ औ ए, ऑप्शन बी अ आ ई, ऑप्शन सी उ ओ ए और ऑप्शन डी है अंग उ और ए, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं स्वर से रिलेटेड। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मौखिक स्वर असल में होते क्या हैं। तो मौखिक स्वर उन स्वरों को कहा जाता है, जैसे स्वर तो ये सभी हैं जितने भी आप लोग को दिख रहे हैं यहाँ पर, सभी स्वर के अंतर्गत आते हैं। लेकिन मौखिक स्वर वे होते हैं जिन ध्वनियों को मुंह से निकालने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। मुंह से बड़ी आसानी से उन ध्वनियों को निकाला जा सकता है और ज़रा भी बल का प्रयोग नहीं करना पड़ता है। तो स्वर सभी हैं, लेकिन इसका इसका जो राइट आंसर वो है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अ आ ई। यानी कि जो अ अ आ ई है उनको जब मुंह से हम उच्चारण करते हैं उसका, तो थोड़ा भी बल प्रयोग नहीं करना पड़ता है, अ आ ई, और बड़ी आसानी से मुंह की जो हवा है वो बड़ी आसानी से बाहर की ओर निकल जाती है। लेकिन जब उ औ ए ये कहा जाता है तो थोड़ा सा बल प्रयोग करना पड़ता है उ और औ ए कहने के लिए, उसी तरह से उ ओ ए कहने के लिए भी हल्का सा बल प्रयोग करना पड़ता है। और जो डी ऑप्शन है आपका अंग उ ए, ये तो इसकी जो ध्वनि है वो नाक से भी निकलती है, नाक से भी कुछ श्वास का कुछ हिस्सा नाक से भी निकाला जाता है। तो ये जो है मौखिक स्वर नहीं होंगे। मौखिक स्वर में जो है ध्वनि का पूरा जो हवा है वो मुंह से ही बाहर निकलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पलक किस भाषा का शब्द है? तो इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक, एक शब्द आपको दे दिया जाएगा, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है पलक, और उसको ये पूछ लिया गया है कि वो किस भाषा का शब्द है। आपके ऑप्शन है यहाँ पर, option A Sanskrit, option B Hindi, option C Farsi और ऑप्शन डी अरबी। ठीक है, तो आपको यहाँ पर ये बताना है कि ये किस भाषा, किस भाषा का शब्द है। तो पलक जो है वो आपका फारसी भाषा का शब्द है। तो इस तरह के प्रश्न आपके परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं, तो आप लोग इस तरह की भी तैयारी करके जाएंगे। ठीक है, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। स्वर वह ध्वनि है जिसके उच्चारण में, ठीक है, स्वर वह ध्वनि है जिसके उच्चारण में, ऑप्शन है आपके हवा मुख विवर से नहीं निकल पाती, ऑप्शन नंबर बी है हवा अबाध गति से मुख विवर से निकल जाती है, ऑप्शन नंबर सी है हवा मंद गति से मुख विवर से निकल जाती है, और ऑप्शन नंबर डी है हवा मध्यम गति से मुख विवर से निकल जाती है। तो यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप अपना उत्तर दे सकते हैं ये चेक करने के लिए कि आप, आपको कितनी जानकारी है इस प्रश्न के बारे में। तो चलिए मैं बता देता हूँ कि इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, हवा अबाध गति से मुख विवर से निकल जाती है। तो स्वर की यही विशेषता होती है। स्वर क्या होता है? स्वर वह वर्ण होता है जो कि उससे स्वर का उच्चारण करने से हवा जो है अबाध गति से, अबाध यानी बिना अवरोध के, ठीक है, बिना अवरोध के मुख विवर से, जो अपना मुख विवर है जहाँ से हम उच्चारण करते हैं वहाँ से बिना अवरोध के मुख विवर से हवा बाहर की ओर निकल जाती है, वो होती है स्वर की ध्वनि। आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है यहाँ पर, स्नेहमग्न। ठीक है, स्नेहमग्न किस तत्पुरुष समास का उदाहरण है? तो स्नेहमग्न इसका जब समास विग्रह करेंगे तो ये हो जाएगा स्नेह में मग्न। ठीक है, इसका समास विग्रह क्या हो जाएगा? स्नेह में मग्न। तो इसको देखकर आप ये अपना जो जवाब है वीडियो को पॉज करके अपना जवाब देने का प्रयास कर सकते हैं। आपके ऑप्शन है संबंध तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर बी है अधिकरण तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर सी है करण तत्पुरुष और ऑप्शन नंबर डी है संप्रदान तत्पुरुष। तो स्नेहमग्न जो वर्ड है, ठीक है, उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अधिकरण तत्पुरुष। तो आप लोगों ने ये कर्ता जो शब्द जैसे कि ये सब होता है आप लोगों ने पढ़ा होगा, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, तो ये उसको जब आप लोग याद कर लेंगे तो आपको ये बड़ी आसानी से ये बनाते बन जाएगा कि जो में आता है, ठीक है, स्नेह में मग्न, अगर में आ गया तो वहाँ पर अधिकरण तत्पुरुष होता है। आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, श्रीमान शब्द में किस प्रकार की अशुद्धि है? आपके ऑप्शन है वर्ण संबंधी, समास संबंधी, हलंत संबंधी और प्रत्यय संबंधी। तो श्रीमान जो शब्द है उन उसमें इन चारों में से किस प्रकार की अशुद्धि है, इस तरह के प्रश्न भी आपके परीक्षा में आते हैं। तो आपको अशुद्धि से संबंधित प्रश्न भी करके जाने हैं। तो इसका जो सही जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका हलन संबंधी, हलन संबंधी विकार जो है, हलन संबंधी अशुद्धि श्रीमान में है। आपको याद होगा, आपने कहीं पर देखा होगा कि जो श्रीमान लिखा होता है वो न के नीचे उसमें एक छोटा सा हलंत लगा होता है। तो यहाँ पर जो है हलन संबंधी विकार, हलन संबंधी अशुद्धि यहाँ पर हो जाएगी। अब आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, धर्म अधर्म, ठीक है, धर्माधर्म में कौन सा समास है? ऑप्शन है आपका तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, अव्ययी भाव समास या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो धर्म अधर्म जैसे कि इस तरह के जो दो शब्द, दो शब्द वाले जो शब्द बनते हैं, जो समासिक शब्द होते हैं, जैसे कि अगर इसका समास विग्रह किया जाए तो ये होगा धर्म और अधर्म, ठीक है, धर्म और अधर्म ये हो जाएगा। तो जिन सामासिक शब्दों को समास विग्रह करने पर उनके जो दो शब्द बनते हैं वो आपस में बराबर भार के होते हैं, इन दोनों का महत्व बराबर होता है। जैसे कि धर्म और अधर्म, इन दोनों का महत्व एक बराबर है, तो वहाँ पर आपका हो जाता है द्वंद्व समास, ठीक है। तो इस सवाल का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा द्वंद्व समास। जैसे कि कुछ और उदाहरण मैं बता देता हूँ, जैसे कि रुपया पैसा, यहाँ पर रुपया पैसा दोनों का महत्व बराबर है, ठीक है, इस वर्ड के लिए, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ये द्वंद्व समास। जैसे कि एक और एग्जाम्पल आप सिंपल एग्जाम्पल देख सकते हैं, माता पिता, तो इस तरह के शब्द जो हैं, इस तरह के सामाजिक सामासिक शब्द जो हैं द्वंद्व समास के अंतर्गत आते हैं। अब आपका क्वेश्चन नंबर सेवन है, गांठ में बांधना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन है आपके मालदार होना, ऑप्शन नंबर बी है खूब याद रखना, ऑप्शन नंबर सी है बेफिक्र होना और ऑप्शन नंबर डी है मौका ताकना। तो आपको बताना है कि ये क्वेश्चन नंबर जो सेवन है गांठ बांधना, उस उस मुहावरे का अर्थ सही उत्तर क्या होगा। तो स्टूडेंट इसका सही उत्तर हो जाएगा खूब याद रखना। यहाँ पर जिसके अकॉर्डिंग ऑप्शन दिए गए हैं उस हिसाब से इसका सही उत्तर हो जाएगा खूब याद रखना। जैसे कि कहा जाता है कि किसी बात को अपने गांठ बांध लो, यानी कि उसको अच्छे से याद करके रख लो उस बात को, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में अर्धस्वर है। अब आपको इनमें से अर्धस्वर पहचानना है। ऑप्शन है आपके य म व, ऑप्शन नंबर बी है व ह घ, ऑप्शन नंबर सी है ह व त और ऑप्शन नंबर डी है य व ह। तो आपको ये बताना है कि अर्धस्वर होता क्या है, ठीक है, और इन चारों में से आपको पहचानना है कि इन चारों में से कौन सा ये जो ग्रुप है वो अर्धस्वर का ग्रुप है।
तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा य व ह, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ कि अर्धस्वर असल में होता क्या है। तो अर्धस्वर जो होता है असल में, जैसे कि ये सभी व्यंजन हैं, आप देख सकते होंगे ये सभी व्यंजन हैं, लेकिन इसमें जो आधे स्वर का गुण है, तो य व और ह जो यहाँ पे तीन व्यंजन आपको दिख रहे हैं, इनको अर्धस्वर इसलिए कहा जाता है कि इनमें आधे स्वर के गुण है, क्योंकि ये य व और जो ह है वो उसका उच्चारण करते समय जब हम इन तीनों का उच्चारण करते हैं तो इसका जो उच्चारण है वो बिना किसी अवरोध के हमारे मुंह से निकलता है। इसके उच्चारण करते समय जो मुंह से हवा बाहर आती है वो बिना किसी अवरोध के बाहर आती है और मुख विवर का कोई भी हिस्सा, कोई भी पार्ट जो है उच्चारण करते समय जो उच्चारण का अंग है हमारा, मुंह, होंठ, तालु, दंत, जीभ, ये सब किसी से एक दूसरे से नहीं टकराता है, किसी को स्पर्श नहीं करता है और बिना किसी समस्या के हवा जो है मुंह से बाहर निकल जाती है इन तीनों का उच्चारण करते हुए। इस वजह से य, व और ह जो है अर्धस्वर है और अर्धस्वर के यही गुण है जो मैंने अभी आपको बताया। बाकी में जैसे कि बाकी ग्रुप में ऑप्शन नंबर ए, बी और सी में जैसे कि यहाँ पर म है तो म का उच्चारण करते समय होंठ आपस में टकराते हैं, घ का उच्चारण करते समय जीभ का जो अंदरूनी हिस्सा है वो ऊपर की दीवार से स्पर्श करता है और त, त का उच्चारण करते समय जीभ जो है दांत को स्पर्श करता है। तो ये सभी नहीं होंगे और आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। अब आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से पुल्लिंग शब्द नहीं है। इन चारों में से कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्द नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है मोती, ऑप्शन नंबर बी है लाल, ऑप्शन नंबर सी है मणि और ऑप्शन नंबर डी है माणिक। तो आपको बताना है कि इन चारों में से आपका राइट आंसर कौन सा होगा। तो पुल्लिंग शब्द जैसे कोई भी वस्तु होती है तो उसका स्त्रीलिंग पुल्लिंग निर्धारित कर दिया जाता है उसको बोलने के हिसाब से। जैसे किसी भी वाक्य को हम बोलते हैं, मोती का प्रयोग करते हुए अगर हम कोई वाक्य बोलते हैं तो वो वाक्य अगर पुल्लिंग शब्द, पुल्लिंग का उच्चारण होता है अगर उसमें, तो वो शब्द पुल्लिंग होता है। जैसे कि मान लीजिए किसी का मोती अगर वो खो गया तो वो कहेगा कि मेरा मोती खो गया, यानी कि मेरा, ठीक है। तो इससे शब्द, इससे ये समझ में आता है कि ये जो है पुल्लिंग शब्द है। जैसे कोई ये नहीं कहेगा कि मेरी मोती खो गया, ठीक है, मेरी मोती खो गया ये कहना गलत हो जाएगा। तो इसी तरह से सभी के, सभी को पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में जो है डिवाइड किया जा सकता है। तो उसी तरह से ये जो मोती है वो पुल्लिंग शब्द हो जाएगा आपका, यानी कि पुल्लिंग शब्द हो जाएगा और ये रॉन्ग आंसर है क्योंकि यहाँ पूछा गया कि पुल्लिंग शब्द कौन सा नहीं है, ठीक है। उसी तरह है लाल, ये भी आपका रॉन्ग आंसर हो जाएगा क्योंकि लाल आ, मेरा लाल होता है, ठीक है।
और यहाँ पे दिया गया है मणि, तो आपका जो ये राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका मणि, और जो माणिक है वो भी आपका रॉन्ग आंसर हो जाएगा। माणिक जो है स्त्रीलिंग शब्द नहीं है, पुल्लिंग शब्द है, और यहाँ पर जो मणि शब्द दिया गया है वो आपका स्त्रीलिंग हो जाएगा। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में। पर्यंक शब्द का तद्भव शब्द है, तो पर्यंक एक शब्द है, उसका तद्भव रूप क्या होगा? आपके ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए पलंग, ऑप्शन नंबर बी पालकी, ऑप्शन नंबर सी पर्यटक और ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो आपको बताना है इन चारों में से राइट आंसर क्या है। क्या वो पलंग है, क्या वो पालकी है, क्या वो पर्यटक है, या फिर इनमें से सभी हैं। इन ये जो ऊपर तीनों दर्शाए गए हैं वो सभी हैं। तो पर्यंक जो शब्द है उसका तद्भव रूप क्या हो जाएगा? उसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पलंग, यानी पलंग का जो तद्भव रूप है वो पर्यंक होता है। अब तद्भव का मैं मतलब समझा देता हूँ। एक शब्द होता है तत्सम, ठीक है, और एक होता है तद्भव, जैसा कि यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर तद्भव पूछा गया है। तो तत्सम और तद्भव, तो तत्सम का मतलब होता है उसके समान, यानी कि उसके समान से यहाँ पर मतलब है संस्कृत के समान, यानी कि जो संस्कृत वाले शब्द होते हैं उनको तत्सम कहते हैं। और तद्भव, तद्भव का मतलब होता है भव यानी होना, ठीक है, भव यानी होना, भव यानी संस्कृत का शब्द है, इसका मतलब होता है होना। तो तद्भव यानी उससे होता है, यानी संस्कृत से होकर के हिंदी जो हो जाता है, संस्कृत से जो हिंदी में परिवर्तित हो जाता है उसको तद्भव कहते हैं। तत्सम यानी संस्कृत के समान, जो संस्कृत वाले शब्द हैं जिसका हिंदी में सेम टू सेम उसको हिंदी में ले लिया गया है उसको तत्सम कहते हैं, यानी कि वो संस्कृत के शब्द हैं। और तद्भव जो संस्कृत से परिवर्तित होकर के हिंदी के शब्द बन गए हैं उनको तत्सम कहते हैं। तो पर्यंक का जो तद्भव रूप है यानी पर्यंक से बदल करके पलंग बन गया है, तो ये इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ये थे कुछ प्रश्न, और ये कुल मिलाकर के दस प्रश्न थे जिसको अभी हम लोगों ने हल किया। एग्जाम के पैटर्न, एग्जाम में जो इसी पैटर्न के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, और भी कई सारे पैटर्न हैं जिसका हम लोग आगे के वीडियोस में डिस्कस करेंगे, इसका जब पार्ट टू लेकर के आएंगे तो तब तक आप इन प्रश्नों को देख करके अपनी तैयारी जो है जारी रख सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि हम लोग EMRS के लिए अभी आप लोगों ने जितने भी स्टूडेंट्स फॉर्म भरे हैं उनकी तैयारी अभी चल रही है, तो आप लोग अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। इसके साथ ही अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा तो एक लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि सभी का कुछ ना कुछ भला हो सके, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पीडीएफ या फिर सूचनाएं आपको मिलती रहेगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है chalak study, इसी नाम से, चैनल के ही नाम से आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगी, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।